नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राजियंदर दत्व आप देख रहे हैं अर्थप्रकास टीवी दोस्तों 5 अक्तूबर को हर्याना में जो है विधान सवाज चुनाव हैं और 8 तरीकों उनका रिजल्ट आ जाएगा उनके नतीजे आ जाएंगे लेकिन उससे पहले सभी जो पार्टियां है राजिनितिक पार्टियां है उन्होंने अपने जो स्टार परचारक है उनको एक दाच्व स्वापा है उनको एक जम्यवारी स्वापी है कि वो पूरे परदेश में जाकर अपने परचार करें पार्टी का परचार करें और पार्ट के बहुत अच्छे जानकार हैं, आई उनसे चर्चा करते हैं कि यह जो स्टार परचारक हैं, यह अपना रोल कितना बखुबी निभा पारहे हैं और कितना बखुबी निभा पाएंगे, मैरा सब सब्सक्राइब आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में, थेंक यू, मैरा परचार करें हर्याना में, उसमें से कुछ हाई कमान से होते हैं, उपर से होते हैं, केंदर से होते हैं, और कुछ लोग स्टेट से होते हैं, हराज्या से होते हैं, और वो जाकर परचार करते हैं, क्या आपको लगता है कि यह जो स्टार परचारक हैं, यह अपना रोल, जो प पताया आपने कहा कि स्टार परचारक जो विविन पार्टियां अपने स्टार परचारकों की सूची जारी करती है जी और उनमें कुछ जो हाई कमान के उनके अलग अलग पार्टियों के लिडर होते हैं नेता होते हैं और कुछ स्टेट के नेता होते हैं और उनमें जो स्टार पर चारकों की सूची त्यार की जाती है उसमें जाती अस्मिकन साथ कर स्टार पर चारकों की सूची त्यार करती है जी और किस-किस जाती के नेता को वहां हर्याना में बेजना किस-किस जाती के नेता को दूसरे स्टेट में बेजना जहां इलेक्शन होते हैं तो अलग-लग से करने कि लिए उन को पनी बात बताने के लिए जाती के प्रभाव उनंकी पर्परचार कंई उनका करें लोगते की तो य्के आए नियुक वाले के प्रुट का Negan जारी की थी प्रकार से भारती जंता पाटी ने भी चाड़ी स्टार पचार कोंगरेस पाटी के अगर हम बात करें तो मलिकार उचन खड़के उनके प्रेजडेंट हैं कॉंग्रेस पाटी के राहूल गांदी हैं प्रियंका हैं और दुसरे जो बड़े उनके आईकमान के सिंग है बुबेंदर हुड़ा हैं रणदीव सूर्जेवाला हैं यह सारे हर्याना से भी उन्होंने इंक्लूड सूची में किये थे और इसी प्रकार से अगर बार्तिय जंता पार्टी की बात करें तो बार्तिय जंता पार्टी के जो मुक्यस स्टार परचारक हैं वो नेता उनकी नाम है कुछ स्टेट के लिडर थे जैसे मुक्यमंदी नाइप सिचैनी हैं ओपी धनकड हैं और अलब बडुली जो हैं अगी स्टेट अध्धेक्स हैं वो हैं जी तो यह सारे स्टेट अध्यक्स तो सभी के होते हैं साइक पार्टी अंबिदेवान की बात करें इस ले पार्टी यहां स्टार परचार को भी सुची जारी करते हैं और उनकी अलगलंग जुम्यवारी लगाए जाते हैं कि आप इन इन चेत्रों में जाएंगे उनका इक स्पेस्ल कार्यकरम जो स्टेट एक हैं उन से और जो केंडिडिय के उन्से चांड़ा करके उनका वह तो एसे में कई सारे अब भारियाना में ऐसे स्टार प्रचार रहा हैं जिन या तो खुद छुनाव लड़ रहे हैं और या फिर उनके पूत्री या उनके पूत्र चुनाव लड़ रहे हैं तो अब स्टार प्रचार कों की जुम्मिबारी तो लगाई गई थी पूरे स्टेट में प्रचार करने के लिए पार्टे की का दिविदियों का पार्टे की अचुमेंट का पार्टे की नेतियों का पार्टे की कार्यकरमों का लेकिन अब जो अर्याना में जो स्टार प्रचार रखे हैं को चाहीं कॉंग्रेस पार्टी ने के लिए पसा हुआ है जी सब्हीं परचार चाहे बारती जिंदाप्रटी के सब मों करता है कि पूरे रजया में परचार उनको यह लगा है कि परचार कंगो लेकिन ये इस बात पर लगय हो कि हम सुमी कुद छुनाव जिते हैं ये किसी पॉर्ट सबी पार्ट या है ये सभी पार्ट को नाम लेकर आपको बताऊ은 तो सब्लें पार्ट में इस अनुल है पूछने वाला था, आपसे जानने वाला था, कौन-कौन से ऐसे प्रचारिक हैं। जो ऐसे नहीं जा पा सब्सक्राइब ऐसे पैसे दॅ कर तो। पने ये इपरके हारे लागते हैं। और कई लोगों को उन्होंने टिकर दिलवाई है अपनी भारती जिन्दापार्टी के उनका प्रभाव के चलते भारती जिन्दापार्टी ने उनकी बात को स्विकार किया है माना है और कई लोगों के साथ उन्होंने अपनी बेटी आरती राओ को भी अटेली से मदान में उता पार्टीजन्ता पारटी हें दूसरी और कॉंग्रेस पार्टी की केंड़ेंग है जो अनिता यादव है जो पहले कॉंग्रेस पार्टी चे विडाहिक भी रह चुकई और एक जो अतर लाल है आ एल्ड और भी स्प्थी केंड़ेट है उन्हों में उन्हों потреб कंड़ा whispering है और होते चुनाव जीती जाएंगे लेकिन दिन बर दिन अभी चुनावी जो ग्राफ है हारे केंड़ेट का किसी का उपर जा रहा है किसी का नीचे जा रहा है कोई टिकोड़ा मुकाबले में फसा हुआ है तो अब आज की दिन हमें जो दातल पे पत्रगार वहां पे नार न चुनाव मुकाबला मुकाबला हो रहा है जो जो आज के नीचे जा रहा है चाहिं जो आरती राव को भुकतना पढ़ रहा है अगर अस्तरलाल ऊपर आ रहे हैं तो यहां से गुर्गाओं से सांसद भी है मुझे लग रहा है ना राव इंदर जीत सांसद भी है और दो बार भारतिय जिन्दपार्टी से सांसद बने दोनों बार मंत्री बने जी जी बने तो उनकी बेटी उनके लिए एक नाक का स्वाल है उस केंडिट अपनी बेटी को जिताने का जी और अगर वोटों की अगर वहां बात करें तो दो लाग के आसपास मुझे लगता वोट वोट वहां पे हैं इसमें अटेली में जी और जिसमें ठाकूर वोट भी हैं और यादव वोट भी हैं जी जाट भी हैं बारा हजार में जाट फोटर भी हैं जी और ऐसी वोट वोट हैं चारीस हजार के आसपास मुझे लगता है क्योंकि एक किसी भी आप कस्टिजूंसी पे ऐसी के और अलग से तो नहीं कर सकते लेकिन एक आइडिया लगा जाता है एक अनुमान लगा जाता है कि लगबग बीस परसंट डर्णा में ऐसी वोट माना जाता है तो इसी हिसाब से अगर दो लाक वोट टोटल मुझे लगता है दो लाक के असपास है तो चारीस हजार के असपास ऐसी वोट भी है तो इन में ऐसी वोटर और ठाकूर वोट और जाट वोट जहां भी जिसकी तरफ मुझे लगता है ज्य है यादव वोट है उनके पास कितने आते हैं कितने ज्याद आते हैं उसके बाद उनका दावा और ब्रामन वोटों में दावा है उनका जी तो अगर इस तरह से समीकरने उनके पक्स में जाते हैं यह ज्यादातर वोट अगर प्राप्ट करने में सफल हो जाती तो आर्टी वोट और ऐसी वोट कंग्रेस का जो माना जा रहा है अगर से वोट कंग्रेस की तरफ आता है तो वह कहिए ना कहीए आनिटा याद वो बिभारी पड़ सकते ही तीसरे केंडेट जो जो बीएस्पी और इसके के नाम के अतरलाल को भी मजबूत केंड़ेट माना जा रहा है आज की जो स्थित्य है अतरलाल ठाकूर समुदाई से आते हैं ठाकूरों के 40,000 वोट है अगर मैक्सिम ठाकूर वोट उनके पास आते हैं और तिनों पार्टियों के जो केंड़ेट होने के कारण ऐसी वोटों पे भी उन समिकर्ण उनके पक्समी जाते हैं तो कई यन कई वो भी मुकाबले में तो इससे कह सकते हैं कि तीनों जो उमिद्वार हैं मुकाबले में और इसके लिए जो अपने बेटी को चिताने के लिए राविंदर जीट को लगातार पसीना भाना限ा पटा रहा है शा MRK जो पहले रेक्सर्ण है और ficiente है छो आने माले चारपांस दिन गें तो आने फाइध की क्लियर ओ पाएंट बहुता है न दूसरी हैं हम बात करते हैं उच्छाना वेदान सबाग सित्व negó जो कॉंग्रेस के मिद्र हैं चौदरी बिरेंदर सिंगह के ए बेटे हैं बेटें बरिजेंदर सिंगह पोरो आई सधिकारी हैं और वह त कॉंगर्षा पार्टी में अभी MP रहे हैं जोने अभी श्मिने पेले पार्टी जनता पार्टी से MP रहते हुए रिजाइन किया है जी जी और कॉंग्रेस में आए हैं जी और उचाना में जो पार्टी के इलावा जो भारतिय जन्तापार्टी के उमिद्वार हैं वो देवेंदर आत्री हैं ब्रामिन समय दॉद्वाई से हैं और इनके इलावा 2 जो पूरुआ उप मुख्य मंत् हैं जी वो जजब पार्टी से वो मिदवार हैं दोसे जोटाला तो पिछली बार 47,000 बोटों से मुझे लगता है उससे भी ज्यादा बोटों से सुनाव जी दे दे और सरकार उन्होंने वागिदारी की थी और इनके लावा जो जो इंडिपेंडेंट व मिदवार हैं वो एक का लाग संडील हैं वो भी जाट समुदाई से हैं और काला चेर्मेन भी जो जाट समुदाई से हैं और जो विरेंदर गोगडियां एक और बड़े इंडिपेंडर मजबूत उमिद्वार हैं आजाद उमिद्वार हैं विरेंदर गोगडियां वो भी चुनाव मैदान में तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं जो जो मजबूत जहां उमिद्वार हैं वो पांच जाट समुदाई से सम्मध रखते हैं चाहे भरजिंदर सिंगी बात को बात हो चाहे काला चेर्मेन हो दिलवाग संडील हो या विरिंदर गोगडियां और पूरो उप मुख्यमंदी दुशन का फाइदा होगा अगर बहुत कम मात्रा में इनका जो वोट है जाट समुदाई का बठता है तो तो ब्रजिंदर सिंग को कहीं ने कहीं फाइदा होगा जैसे आज जो एक कॉंग्रिस के फेवर में लाहर चल रही है जान वोटर उनके पक्स में बात कर रहा है जी जाट जननाक जनता पार्टी के फाइदा होगा जाट बोटर किस मात्रा में बठेंगे और किसे मात्रा एकते किसे जब यह टक्र सवभावक है जाट बोटों में डबंड करता है उधर जो एक जो वोंट में पार्तिर जंता पाटी मानने योबी सी को ब्राहुन को और दूसरे अगर जुकाव रहता है देविंदर की तरफ जुकाव रहता है तो जाट वोट बटने का देवेंदर अत्री को फायदा होगा अधिरवाइस बिरजंदर चिंग को कम वोट बटते हैं तो उनको फायदा मिल सकते हैं लेकिन यह अच्छे जो चारों के इंडिपेंडेंट और जजबाई की में हमने बात की अच्छे जो चुनाव लड़ेंगे और जाठ जो समुदाइस यह अच्छे वोट गेन कर सकते हैं ऐसे में एक कई तरह का कई चोकरना बलके पांच कोड़ी है मुकावला कह सकते हैं उचाना में बना हुआ है तो इसमें चौदरी बिरेंदर सिंग और उनका परिवार लगातार जो उन को पाइदा उनकी बेटा सकता अगर लोगों की नराजगी अगर उन्हों नराजगी सुनाओ में दिखाई तो मुझे लगता उनको बहुत कम फायदा होगा जी आप करते हैं कैथल की बात करते हैं कैथल में रंडीब सूर्जवाला जी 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 जो पार्टी के थिजा तो एक नाम है बड़ा नाम है रंडीब सूर्जवाला का खुद शुनाओ जाए हैं लेकिन पार्टेव ने उनको गटे को ठीकर दिया है। तो अदित्य शुर्जवाला अब कैथल में जी जी जूनाओ बाटे के लिए रंडीब सूर्जवाला ने सर्धु दर्ण की बाजी लगाई हुए कैथल में कैथल से वो दो वार चुनावार चुक्ए है लिला राम गुजर के मकाबले भारती जंदापाटी के मकाबले लेकिन अब वा जो पहले दो बार विदार्यक महाँ से रहें मिनिस्टर रहें इनोंने कैथल में काम भी करवाया अपने काम की बदूलत है कैथल में कैथल के लोगों से अभी जो दिनरेंतर जोड़े हुआ है वो उनके काम को स्विकार भी करते हैं लोग अलागे कैथल की लोग स्विकार करते हैं कि जो एक सहर कर नर्माण किया उसमेंगे तरणदीब सुरजवारा का बहुत मैतापूर्ण योगदान रहा है जी तो अभी फिर भी वो दोस्त बार जब आ रहे हैं तो अभी चुनोती मानने हो कि अभी कहीं अब तिसरी बार ऐसा ना हो जाए और लिला राम गुजर भी अपने जो पार्टी के जो कारेकरम है उनको लोगों के बीस में लेकर जा रहे हैं जो बार्टी ज उसको दोराने के लिए कि उसे को दोनों चुनोती दे रहे हैं तो सुर्जे वाला जो रंदीप सुर्जे वाला एक स्थार परचारक है और कॉंग्रेस पार्टी के बड़े दिगर्ज नेता भी है तो कहीं न कहीं वो भी अपनी उस कॉंसिच्चन से जा उनका बेटा चुना दिलवाया है सत्बीर दबलैन है मुझे लगता है तो उनको टिकर दिलवाया है उनके चुनाव परचार के लिए बेगे जा रहे हैं और लगातार उन्होंने कुमारी सहलजा को भी उन्होंने बलाया है तो बस नहां से नर्वाना को छोड़के मुझे लगता है कैथल में ही हुए है तो आने वाले टाइम बताएगा कौन बारी पड़ेगा जीतेगा तो अभी करते हैं जैपरकास जैपरकास जैपी हैं जो सांसद है हिसार से उनका बेटा कलायट से चुनाव लट रहे है विकास सहरण तो कलायट कंग्रेस पार्टी ने उनको टिकट दिया है और कला रोचक मुकाबला देखने को मिलना अब की बार जी कलायत में विकास सारण है कॉंग्रिस पार्टी से और बातिय जंता पार्टी से हैं कमलेश धंडा जो निवरत्मान विधायक भी है मंत्री भी रही है जी अलांके राजय सब क्या नाम विधान सबा भी वह भंग हो चुकी है तो जो यह प्लान थी उसमें विधायक रही है वो कमलेश धंडा है बातिय जंता पार्टी से और एक अनुराग धंडा आप पार्टी से चुनाव लट रहे हैं अनुराग धंडा हलांके वो भी स्टार प्रचारक हैं आप पार्टी के वो सुनाव लट रहे हैं और अनिता ध दे कर विकास सारय को टब कर दिया तो अनिता धूल एक जो मेरा केंडिएट तो उल्द bank reprpert निम्हर मजरा उल्द अभी जितने लोग आप सत विंदर हमीड़िए चनाव लड़ रहे हैं में पेंडीपर्डेंट जो कॉंगरेस पारटी के विधायक भी रह धू सत्विविंदर राना और एक और केंड़ेट को चोड़ कर प्रितम महरा को छोड़tt जो सत्रींदर राना उंको छोड़के बाकि सारे केंड़ेट है आते हैं जी तो यह जो जाट स्मूधाय से आने के कारण कांग्रेस और जो बारतिया जिंदा पार्टे एकएंड़ेट हैं यह सारे के सारे जाट पार्टेओं इस आने वाले जो मुद्वार हैं इनके लिए दोन वो बिक्राव में हो सकता है और उसका कहीं नहीं इन्यक्तान जो है वो फिर से विक्राव हो सक्ता हो उन्हिता की लेति यह उड motivateов ुक का विकास सारंगी तरफ आता है तो उनको फायदा हो हो गा अगर तो रांपल माजरा को फाइदा हो सकता है और अदियांद हो लेखें जाएंड तो उनको फायदा हो सकता है लेकिन सबीजाट काम् offenders personaje कि विद्वार हैं, अगर वोट अच्छा वट जाता है, टो, कमलीस इस डाटा PARTY की विद्वार है, फपाइदा हो सकता है, जी, पाइदा हो सकता है, अभी कोई सत्ति महां की clear नहीं है, चार कोणियों मकाबला है, और चार कोणियों मकाबला में कोछ भी कोई भी, ये velPh senior मैं यह बोलने वाला कि उसे पूरे जो जो कॉंग्रेस पार्टी ने हैं उनको एक पूरे जो इसार संसिदिया से तरह उसमें चुनापरचार के लिए उनका नाम दिया था पर वो बाहर ने जाकर सिर्फ कलायत में उल्जे हुए हैं कहीं न कहीं पुत्रमों में हो भी हार जीत क करते हैं आदमपूर की जी आदमपूर से कुली विष्णोई जो पार्टी के बड़े लिंडर है और कॉंग्रेस पार्टी में रहे हैं उन्होंने अपनी पार्टी भी चलाई है बजनलाल के स्पूत्र है बड़ा नाम है जी बिलकुल ठीक तो उनके बेटे भवे विष्णो रामजी लाल के जो बतीजे हैं और चंदरपरकास पूरो आई-एस अधिकारी भी हैं तो उन्होंने एक जातिय समेकर अंद साथकर कॉंग्रेस पार्टी ने वहाँ पे चुनावक मैदान में उतारा है तो जातिय एक इसके अलावा आप पार्टी ने भुपेंदर बेनिवा आप बेनिवार वहाँ पार्टी कि उमिदवार आइनली और जो भुझन समाघ पार्टी है उन्होंने रणदीप लोचब को कर चुनावक मैदान में उता रही जो हरी सिंग जी के बेटे हैं चारी बंशीलाल के प्लिटेकल सेक्रेटरी भी रहे हैं और देविलाल के प्लिट क्रिस्टिन गंगुवा तो सिर्व कॉंग्रेस पार्टी के और जो बारतिय जंता पार्टी के दोनों विद्वारों को छोड़कर बाकी सारे के सारे उमिद्वार मुझे लगता है को जाट समुधाई से आते हैं तो तीनों विद्वार जाट समुधाई से हैं उद्र विश्ण पादा बोट पहले जबसे वो चुपन साल से उसे एकी सीट पर सोधरी बजनलाल परिवार जीता है जी तो उनके उनका कहीं वोट बैंक माना जाता है तो अब की बार कांगरेस पार्टी ने खेल कहला है जो उसमें उनके मुकाबले चंदर परकास को मैदान में उतार करें चंदर परकास को आता है पार्टी ट्रेंड के अनुसार तो चंदर परकास भारी के एंडियेट को से अगर परंपरागत सारी बसनलाल का वोट है वह विश्णोजी की तरफ जाता है तो निश्कत दूर्प से वह विश्रोई बारी होंगे और जाट वोट अगर बढ़ता है ज्यादा मैक्सिम मात्रा में आइनल्डिक और जेज़ेपी और बुपिंदर वे निवाल जैसे आप पार्टे ये बढ़ता है तो कहीं-कहीं उनको जो चंदर प्रकास से उनको नुपस्यान होगा ऐसे में मुझे लगता है बवे विश्णोई को ज्यादा फायदा होगा अभी नोनों में कांटे की टक कर रहे हैं तो इसका मिलगी है किल्दी विश्णोई भी जो है वो अपने जो इतिहास है उनके परिवार को उसको कायम रखने के लिए पुरी तरह से आदमपूर में जटे हैं पूरा परिवार उनका पति-पत्नी और उनके बेटे और अपने अपने टीमों के साथ वो लगे वह हैं लेकिन देखने बड़ी बात है यह के चुनाव निकाल पाते हैं नहीं निकाल पाते हैं तो इसके बाद बात करते हैं हम कैप्टन नाजेय आदव हैं जी बड़े नेता रहे हैं बिल्कुल और कई बार के विधायक माबे मंत्री रहे हैं अचे पावरफल मिनिस्टर अर्याना में रहे हैं कैप्टन नाजेय आदव के बेटे जो चिरंजी राव है जहां जी और लालु परसाद जो एक रल्डी के लास्टी लोगदल के लीडर हैं लालु परसाद का एक नाम उनके धमाद भी है यह जी जी राव वो कॉंग्रेस पार्टी ने उनको रिवाडी से टिकट दिया है और दूसरी बार वो चुनाव लटर एक बार मले पहले रहे हैं और यूवा कॉंग्रेस पार्टी के यूवा भी किया गया रिवारी में तो उसके लावा रिवारी में चुनाव लटर रहे हैं वीजैस होँमानी बीसपी से हैं और चुनाव लटर रहे हैं आजांकि वह बारपेटा दोनों ऻिधाय करें हूंकि अच्छे संबरक भी है वहाँ पर और इच्छा एक वोट बैंक भी है तो बात करते हैं हम TOSAAM HALKIE की जी तो इसाम हALKIE से जो किरिंचोधरी है बारतीरंटपार्टी की बड़ी नेता है अभी अभी बारतीरंटपार्टी में आई है कॉंगरेस पार्टी की वड़ दसकों बड़ी नहीं आपधा रही हैं चोडरी बांचिलाल की फुत्रवधू है चौहानदर सिंग की वाइफ है और चौहन सिंह का चौधरी बदल तो एक नाम रहा है चौहें बंसिल्लाल की राजनिति हम सभी पुरे ngवासी जानते हैं पहले बार को चौनाव मजान में तरह ψ ंर दूसरी ओर एक इंटरस्टिंग विशह ये है कि आपर अन्विथ जो रन्वीर मेंदरा के जो चौधरी बंचिलाल के पोत्र हैं परिवार के पेटे हैं और दोनों चाचा-चाताओं की भाई हैं पेटे हैं और वह मजबूत एक स्तिती कह सकते है जो उसरे की जो चौधुरी बंशिलाल की बात वो कर रहे हैं गुषनकी कि चौधरी कःता है करता है कि चौधरी बंशिलाल palavras में को थिस त değild an कि उसमें न दोनों का चुनाव पड़ी संगर्स का चुनाव और इसलिए जो सिर्फ और सिर्फ जो किरन चोदरी के सामने एक किटार गेट है अपनी बेटी को चुनाव जितवाना और चुनाव जितवाने से वह कहीं न कहीं एक अपने आपको अथ्राइज भी कर पाएंगी इ इसवज़े से कहीं न क्या तो शौड़कर ये इस टार पर्चार रहे हैं तो अब बात करते हैं जो जो स्टार परचार रखें हैं कांग्रेस की विनेश फोगाट जो एक ऑलिम्पियन है और ऑलिम्पिक में उनका जो मैडल न हो ब्ड़े चर्चा में रही है आते रहा गया ह किनी कारणा उसे डिस्क्वालिफाई उनको कर दिया गया था और अलांके उनको मैडल नहीं जीत पाई लेकिन लोग पर रहादा कि अगर आप उनकी चरम जीमा पर पहुंच गया तो उनको जानुबूती हर्टरा से मिली और इसलिए उस जानुबूती को बुनाने के लिए कॉ जो लाना के में उनकी साधी होई है उनकी सोचराल है ठीजमा जो तो अब जो आमते हैं पर आलात अब वह जो महला में कह सकते हैं तो एक कविता दलाल है आप पार्टी से मुझे लगता आप पार्टी से हैं जी वह भी डबली डबली की रेसलर रही है वो भी जी है और तो जुलाना में भारती जन्ता पार्टी के जो कंडिट हैं वो है योगेस बरागी जी तो योगेस बरागी पर धाव खेला है भारती ज्न्ता पार्टी ने जो जो अबिसी समुदाय fashion राटे हैं और जुलाना में उंका हिगाम भी नहीं सपीता में उनका गाम पड़ता है और कैपटन हैं वो रहे हैं तो so योगेस बरागी के इलावा बाकुी जो जितने केंडियर्ट हैं, सारे के सारे, जाट समूधाई से आते हैं। आज जो हलात लग रहे। जो कॉंग्रिस पर्टी का एक दावाँ हो रहा है कि जाट वोटरोज किसान वोटर, जाट वोटरोज कि साथ हैं। यह से में योगे स्वरागी को चोड़ते हैं तो बाकि सारे के सारे जाट समूदाई से आते हैं सुरेंदर लाठर की बात करा है नल्डी से जी और तीनों सुरेंदर लाठर और विनेश फोगाट और जो कविता दलाल है वो मजबूत सित्वी में मुझे लगता पहुंचे विनेश फोगाट को फाइदा होगा और एक ऐसी समूदाई पर उनका दावाब है ब्यकष्ड समूदाई से तो वह भारतिय जिंदर पार्टी किये हैं वह उन्होंने विक्षा है उनको कि ब्यकवर समास का वोट लुकेपास आएगा और ऐसी समास का भी वोट और भारतिय ज होगा जी हर नहीं तो फिर अगर कम बढ़ता है बढ़ता है तो तिनों के अंडिट में फिर बीनेस फ़ो गार्ट को वाईदा होगा यह जुलाना की इस दिद्धी लेकिन विनेस फोगाट जो स्टार पर चारक बनी होई है बनाई है कॉंगर्स पार्टी ने वो जुलाना जे कट्टा ही वाले निकल पाई है अब इस बात है क्योंकि उनका पहला चुनाव है और कहीं न कहीं न कहीं उनके लिए अपनी साख बचाना बहुत जरूरी है तो इसलिए वो उनकी कोशिश ही रही जुलाना में लोगों तक पहुंच करें और जगातर उसी में वो कहीं न कहीं व्यस्त है और इसलिए स्टार प्रचार कोने के बाब जूद वो कहीं भी निकल भी निकल भी निकल भी निकल पाई है शुरू में जब आई थी उनका ग्राफ अच्छा था लेकिन बार बार उनको दिपिंदर उड़ा को इतना आसान नहीं बिल्कुल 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 साख बचाना बहुत जरूरी हो जाता है ऐसे समय पे तो बाकि सारे जितने भी और हैं लोग नाइब सैनी जी हैं वो उनको तो पूरे हर्याना में घुमना पड़ रहा है उनके लिए भी लाडवा में चुनोती बनाव का ज्राव बना हुआ है उनको पूरे हर्याना में प्रदेश में परचार करना पड़ रहा है और जिनकी हमने बात की यह वो परचार होते हुए भी अपनी एरिया से अपनी से अगर बात करें लगे हैं पूरे हर्याना में अगर बड़े नेता उनकी आत्ते पार्टी के तो इनके साथ अना जुनुरी धुरी है तो बाकी सारे जितने हमने स्टार्पर परचारकों की बात की ज्यादा तर parece जितने फे मनें समय हुएा है उसमें अपने पीटर और पुत्रियों हो जिताने के लिए लगे हुए है बाकी पार्टे की तरफ और ज्यादा पूरे स्टेट की तरफ उनका ध्यान कम है अपने ही चुनाओ परचार में फसे हुए लगते हैं बहुत तफसील से बहुत डिटेल से आपने हमारे दर्शकों को यह चीज बताई मुझ की फोकस कर रहे है तो यह क्या अपने लोगों को चिता पाएंगे कहां पूरी पूरी कोसिस है यह तो पुराने जो स्टार परागत ओंपर ध्यान रखतें सभी तर गे समिक अनों को वे काम में ला रहे हैं आप देखने वाणी बाद यह है कि अब जिता पाएंगे आप किसे कर पाएंगे किना परभाह उन पे डाल पाएंगे तो यह तो पांस तारीक और आठ तारीक को पता चलpha है है蒲ागी सो दोस्तो वो सभी राजनितिक पार्टियों ने अपने स्टार पर चारक हैं, उनके कंधों पर एक जुम्यवारी दी है, कि वो परदेश में सत्ता को बहाल करें, सत्ता उनकी तरफ लेकर आए, लेकिन आने वाली 5 अक्टूबर को लोगों का मन क्या कहता है, लोग किस तरफ जाते हैं, इ आपको कमेंट करना चाहते हैं, हमारे कमेंट बॉक्स में जाएए, कमेंट कीजिए, आपके हर सुजाब का, आपके हर कमेंट का, अर्थ परकास टीवी के लिए बहुत ज़्यादा वैल्यू है, बहुत ज़्यादा स्वागत है, सो देखते रहिए, अर्थ परकास टीवी, मै झाल